Dhanteras का दिन काफी खास और शुभ फलदायी माना जाता है। इस दिन माता लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर जी की पूजा की जाती है। ये दिन खास तौर पर बिजनेस के लिहाज से बेहद मंगलकारी होता है। व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए आप इस दिन कुछ खास उपाय ज़रूर कर सकते हैं। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे धनतेरस का दिन आपके कारोबार के लिए खास हो सकता है। पूरी जानकारी के लिए हमने देवघर के ज्योतिषाचार्य पंडित नंद किशोर मुदगल से बात की है।
धनतेरस के दिन कुबेर और लक्ष्मी की पूजा होती है। उस दिन भी धनतेरस के दिन धन की बढ़ोतरी के लिए व्यापार में या आप जहां औषधि का संस्थान हो वहां धनतेरस में कुबेर की विशेष पूजा की जाती है।
ज्योतिषाचार्य बताते हैं कि धनतेरस के दिन प्रदोष काल में यम के नाम का दिया जलाना चाहिए। इसे दक्षिण दिशा में रखना चाहिए। साथ ही 12 दिए और जलाने चाहिए। इससे अकाल मृत्यु का तो संकट समाप्त होगा ही, साथ ही घर में सुख समृद्धि और धन वैभव की भी वृद्धि होगी। खास तौर पर ये आपके कारोबार के लिए शुभ माना जाएगा।
तो कुबेर की पूजा की जाती है उस दिन और जम दिया भी जलाया जाता है। तो आप उस दिन 13 यानी तेरस जो है, तेरस का मतलब 13वीं, तो 13वीं में 13 दिया जलाएं। आप 13 दिया जला करके और कुबेर का पूजन करें। हो सके तो दीपक को रात भर जलने दें, शाम प्रदोष काल में जलाएं, रात भर दीपक जले और दीपक जलने के साथ ही कुबेर मंत्र का जाप, 13 दिया जला लें और 13 दिया जलाने के बाद कुबेर के बीज मंत्र का आप बैठ करके जाप करेंगे तो आपका निश्चित रूप से आपके घर में, आपके दुकान में, आपके उद्योग का स्थान जो है या जहां आप बिजनेस करते हैं वैसी जगह पर बैठ करके एकांत जगह पर यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका व्यापार निश्चित रूप से बढ़ जाएगा, चल जाएगा।
यम दिया चतुर्मुखी होना चाहिए, बत्ती लाल रंग की होनी चाहिए। यम दिया सरसों के तेल में जलाएं। बाकी 12 दिए आप घी से जला सकते हैं। सभी दियों में लौंग डालना ना भूलें।
तो 13 दिया जलाएं, लेकिन ध्यान रहे सभी दिया में लौंग डालें। लौंग डाल करके यदि आप जलाते हैं तो निश्चित रूप से आपका व्यापार आगे बढ़ेगा, क्योंकि लौंग जो है वह नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करके सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। इसलिए दीपक में लौंग डालें और 13 दिया जला करके आप कुबेर का पूजन।
धनतेरस के दिन प्रदोष काल में दीप जलाकर कुबेर बीज मंत्र या फिर भगवान कुबेर का अमोघ मंत्र का जाप करें। ध्यान रखें, आपको इन मंत्रों का जाप अपने कारोबार वाली जगह पर बैठकर करना है। इससे जातक को व्यापार में तरक्की मिलेगी, साथ ही मुनाफा ही मुनाफा होगा। आपके लिए ये जानना बेहद ज़रूरी है कि धनतेरस का त्योहार हर साल कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि पर मनाया जाता है। इस साल 29 अक्टूबर को धनतेरस का त्योहार मनाया जाएगा। आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें local18।